Hello friends, welcome to A24 Knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कृषि वैज्ञानिक चयन मंडल Agriculture Scientist Recruitment Board ASRB की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के फॉर्म फिलअप के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ASRB द्वारा जो नोटिफिकेशन इनवाइट की गई है, ये आपके AO and FNAO post के लिए ऑनलाइन फॉर्म आपके रखे गए हैं, जिनके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई 23/7/2021 से कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो जो आपकी एज लिमिट है वो 21 से 30 साल रहेगी। इसके अलावा आपकी जो फीस है कैटेगरी वाइज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। नीचे फ्रेंड्स यहाँ पर आपको वैकेंसीज की डिटेल दी गई है, साथ में ग्रेजुएशन की डिग्री आपके पास होनी चाहिए किसी भी स्ट्रीम में, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद सिलेक्शन प्रोसीजर और इसके जो अप्लाई का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इसके फॉर्म को स्टार्ट करते हैं फिल करने की फुल प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो फ्रेंड्स ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है जहां पर आपको इंस्ट्रक्शंस देखने को मिल जाते हैं। यहां पर फ्रेंड्स आपको देखिए रजिस्ट्रेशन फॉर्म मिलता है, आप इस रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन नंबर चाहिए तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब आप एओ के लिए अप्लाई कर रहे हैं, एफएनएओ के लिए अप्लाई कर रहे हैं या फिर दोनों के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पर फीस भी पे करनी होगी। तो आप यहाँ पर जो भी अप्लाई करना चाहें उस पोस्ट को आप सेलेक्ट करें, सबमिट करें। इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना है टाइटल। इसके बाद यहाँ पर आपको देना है आपका फुल नेम। तो आपका जो नाम है वो मैट्रिकुलेशन की मार्कशीट के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर फिल करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देना है आपका फादर नेम, आपका जेंडर सेलेक्ट करना है, आपकी कोई भी active and valid mail ID जो है वो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं और ये फ्रेंड्स आपको दो बार फिल करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आपके डेट ऑफ बर्थ का, तो आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। डेट, मंथ एंड ईयर आपको यहाँ पर फिल करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है आपकी कैटेगरी का, तो आपकी जो भी कैटेगरी है general, SC, ST, OBC, EWS आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको कास्ट सर्टिफिकेट नंबर देना है, डेट ऑफ इशू देना है, प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट में आपका सर्टिफिकेट कब इशू हुआ है। ऐसे ही ओबीसी कैंडिडेट अगर आप हैं तो आप ओबीसी में भी अपने कास्ट सर्टिफिकेट की जानकारी प्रोवाइड करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको मिलता है indicate your caste, tribe या community as given in SC, ST, OBC, EWS certificate. तो आपकी जो जाति है, जो आपकी कम्युनिटी है वो आपको दी गई है आपके सर्टिफिकेट में, वो आपको मेंशन करनी होगी। एससी, एसटी, ओबीसी आपकी कैटेगरी हो गई और आपकी जो जाति है, कास्ट है, वो आपको यहाँ मेंशन करनी है। जैसे ओबीसी में सैनी, माली, जांगीर हो गया, या फिर एससी में आपकी जो भी कैटेगरी है वो आप जो आपकी जाति है वो आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं। पीएच कैंडिडेट अगर आप हैं तो यस कर सकते हैं, आपकी यहाँ पर कैटेगरी की डिटेल्स को आप यहाँ प्रोवाइड करेंगे, नहीं तो आप इसमें नो करेंगे। सिटीजन ऑफ इंडिया अगर आप हैं तो आप यस करेंगे। आपका पूरा एड्रेस क्या है, पूरा एड्रेस मतलब पूरा आपको यहाँ पर आपका एड्रेस लिखना होगा।
इंक्लूडिंग आपकी सिटी, आपका डिस्ट्रिक्ट, आपका विलेज या मंडल, जो भी आपका लगता है वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं विद आपके पिन कोड। ये आपको यहाँ पर फिल करना होगा। आपका स्टेट आप चूज कर लेंगे। अगर permanent and correspondence address same है तो सेम पर क्लिक कीजिए, अलग अलग है तो अलग अलग एंट्री कीजिए। आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर फिल कीजिए और उसके बाद यहाँ से इस डाटा को सबमिट आप कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, लॉगिन डिटेल्स मिल जाएंगी। सबसे पहले आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है आपका यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर प्रेफरेंस। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी प्रेफरेंस आप यहाँ पर देना चाहें वो आप दे सकते हैं। आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं आपके यहाँ पर एग्जाम सेंटर के, तो आपके अकॉर्डिंग जो भी सेंटर आप यहाँ लेना चाहें वो आप यहाँ पर ले सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है, देखिए आपके name of centre for tier two examination के लिए वो आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे। मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन क्या रखना चाहते हैं आप, इंग्लिश या हिंदी, वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद है आपकी क्वालिफिकेशन, तो टेंथ की, ट्वेल्थ की और ग्रेजुएशन की डिटेल आपको फिल करनी है। सबसे पहले यहाँ पर आप एंटर करेंगे आपके बोर्ड का नाम, तो आप यहाँ पर अपने बोर्ड का नाम एंटर कर देंगे। ऐसे ही अगर आप यहाँ पर ग्रेजुएशन के लिए करते हैं तो आपकी जो डिग्री का नाम है वो आपको देना है। इसके बाद आपके जो डिवीजन है वो आप इनमें सेलेक्ट कर सकते हैं, किस डिवीजन में आपने इसको पास आउट किया है। इसके बाद ये है आपकी यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट, तो आपकी जो भी यूनिवर्सिटी है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स आपका सीजीपीए है या फिर आपका परसेंटेज है वो आपको एंटर करना है। डेट ऑफ पासिंग क्या है आपकी, डेट ऑफ पासिंग जो कि इश्यू सर्टिफिकेट पर मेंशन होगी वो आप यहाँ पर मेंशन कर देंगे। तो ये फ्रेंड्स डिटेल आपकी जो क्वालिफिकेशन होती है उस पर आपको अवेलेबल होती है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पर जानकारी फिल करनी होगी। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर फिल करेंगे। बेसिक क्वालिफिकेशन डिटेल्स आपसे यहाँ पर मांगी गई हैं। ऐसे ही यहाँ पर जो भी आपकी ग्रेजुएशन की डिग्री है उसकी जानकारी आप यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। और इसके बाद सेम आपकी परसेंटेज, आपका जो यहाँ पर पासिंग ईयर है वो आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे ऑप्शन है आपके एम्प्लॉयमेंट का, अगर आप यहाँ पर एम्प्लॉयड हैं तो आप यस कर सकते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको प्रेजेंट से स्टार्ट करना है आपके एक्सपीरियंस से रिलेटेड और आपकी पोस्ट का नाम और उसके बाद कब से कब तक आपने काम किया, एड्रेस क्या था और आप एम्प्लॉयमेंट जो है वो आप यहाँ पर अंडर गवर्नमेंट या आईसीआर थे या नहीं थे, आप उसके बारे में जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। नहीं है आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस तो आप यहाँ पर नो कर देंगे। अगर आपका कोई भी रिलेटिव वर्क करता है आईसीएआर में तो आप यस कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है कि आपको कभी भी मना किया गया है, एग्जाम से डिस्क्वालीफाई किया गया है तो आप यहाँ पर भी यस या नो करेंगे। इसके बाद आप इसे डिक्लेयर करेंगे डाटा को और उसके बाद यहाँ पर इस कैप्चा कोड को फिल करने के बाद आप यहाँ से डाटा को सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको जाना है नेक्स्ट स्टेप पे जो कि है आपके डॉक्यूमेंट्स का। सबसे पहले है फोटोग्राफ अपलोड, तो यहाँ पर देखिए रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होनी चाहिए, वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए और यहाँ पर विदाउट आपके चश्मे के साथ आपने फोटो ली हो, टू बाई थर्ड फोटो आपका जो है चेहरा वो होना चाहिए आइडेंटिफिकेशन करने के लिए। इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अपलोड का ऑप्शन मिल जाता है। सिग्नेचर आपको यहाँ पर करना है जो कि आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद लेफ्ट थंब इंप्रेशन आपको यहाँ अपलोड करना है। इसके बाद कोई भी आईडी प्रूफ आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं, Aadhaar card, driving licence, PAN card, वो आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे, उसका नंबर देंगे और उसके बाद उसको भी यहाँ पर आप अपलोड करेंगे। तो ये फ्रेंड्स आपको चार चीज़ें यहाँ पर अपलोड करना मैंडेटरी है। तो photograph, signature, left thumb impression और आईडी प्रूफ आप यहां पर अपलोड कर देंगे। तो जैसे जैसे फ्रेंड्स आपकी जो फाइल है वो आप यहां पर अपलोड करेंगे, आपको देखिए प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा। तो आपके अकॉर्डिंग आप यहां पर अपने जो लेफ्ट थंब इंप्रेशन है, डॉक्यूमेंट्स हैं, उनको आप यहां पर अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो डाटा देखने को मिलेगी वो मिलेगी आपको आपकी जो प्रीव्यू सेक्शन है उसका। अगर आपको लगता है इस प्रीव्यू सेक्शन में कोई भी गलती है, कोई ऑप्शन आपने गलत फिल कर दिया है, उस कंडीशन में आप एडिट कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि कोई भी गलती नहीं है, उस कंडीशन में आप I agree कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर फीस पे करनी है तो आप डेबिट कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद डाटा को सबमिट करेंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आप कोई भी ऑप्शन यूज कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग। आप यहाँ पर कोई भी ऑप्शन का यूज करें, जैसे डेबिट कार्ड यूज करते हैं तो डेबिट कार्ड की डिटेल्स को फिल करें, क्रेडिट कार्ड यूजर हैं तो क्रेडिट कार्ड को सेलेक्ट करें, नेट बैंकिंग यूजर हैं तो नेट बैंकिंग सेलेक्ट करें। इन तीन ऑप्शन का ही आपको यूज करना है पेमेंट को कंफर्म करने के लिए। तो इसलिए अपने कार्ड की डिटेल्स को फिल कीजिए और अपने पेमेंट को आप वेरीफाई कर लीजिए। जैसे ही फ्रेंड्स आपका यहाँ पर देखिए पेमेंट वेरीफाई होगा, आप यहाँ पर प्रिंट पेमेंट रिसिप्ट निकाल सकते हैं, साथ में प्रिंट आउट ले सकते हैं आपके एप्लीकेशन फॉर्म का, और आपका जो ये फॉर्म है वो फाइनल सबमिट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की agriculture scientist recruitment board ASRB का AO and FNAO का फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। बाकी की जानकारी फ्रेंड्स आपको jobrasta डॉट कॉम पर अवेलेबल है, वहां पर जाकर आप डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है, आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.